नमस्ते friends, swagat karti hu main aap logo ka mere channel पर। तो ये वीडियो है थर्टी नवंबर का और अभी बजे हैं सुबह के साढ़े छः। और जैसा कि मैं सुबह सुबह सभी रूम में थोड़ा झाड़ू लगा लेती हूँ, हल्का झाड़ू लगाती हूँ, फिर अच्छे से बाद में अच्छे से झाड़ू लगाती हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको झाड़ू दिखाना चाहती हूँ, इसीलिए मैं अभी ये जो झाड़ू का क्लिप हूँ इसमें ऐड की हूँ। तो यहाँ पे ये जो झाड़ू है ये बहुत ही अच्छा झाड़ू है और यहाँ पर सामने में देख सकते हैं ये अभी ये नया झाड़ू मैंने आज ही निकाला है। तो यहाँ पे झाड़ू का जो डस्ट होता है उसे झाड़ कर मैंने पहले थोड़ा सेपरेट कर लिया है, फिर भी इससे दो तीन दिन तक थोड़ा डस्ट निकलता रहेगा, तो ऐसा तो होता ही है। तो मैं आपको झाड़ू दिखाऊंगी कि अगर आपको भी कमर में दर्द की प्रॉब्लम है या फिर आप झुक के झाड़ू लगाना नहीं चाहते हैं, नहीं लगा पाते हैं और आप घर में खुद ही झाड़ू लगाते हैं, आपके पास कोई हाउस हेल्पर नहीं है, तो आप ये झाड़ू ले सकते हैं। ये झाड़ू चार फीट चार इंच के करीब लंबाई वाली झाड़ू है। इस झाड़ू से आप झाड़ू जब लगाएंगे तो आपको बिल्कुल भी झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप खड़े-खड़े आप इस झाड़ू से झाड़ू लगा सकते हैं, वो भी बिल्कुल सफाई से। ये आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मैं ऐसे झाड़ू ढूंढ रही थी, लेकिन मैं जब अपने ससुराल गई तो मैं ससुराल में ऐसे झाड़ू देखी तो वहीं से ये झाड़ू लेके आई हूँ। और ये झाड़ू आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपको भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है या फिर आपको झुक के झाड़ू देना अच्छा नहीं लगता है या फिर आपको झुक के झाड़ू देने में दिक्कत होती है, तो आप ये झाड़ू ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आपको ये किसी भी झाड़ू वाले शॉप में आराम से मिल जाएगी, आप ट्राई करें। उसके बाद मैं आ गई अपने किचन में और यहाँ पे मैं कर रही हूँ गर्म पानी, क्योंकि सुबह फ्रेश होने के बाद हम लोग गर्म पानी पीते हैं। और यहाँ पे एक बर्नर देख सकते हैं, ये काला हो चुका है, पीतल का बोल के देते हैं, लेकिन कितना भी साफ़ करने के बाद पीतल जैसा नहीं दिखता है। बोलते तो हैं कि साफ़ हो जाने के बाद पीतल की तरह फिर से दिखेगा, लेकिन एक बार जब काला पड़ जाता है तो वो पीतल की तरह तो नहीं दिखता है। और जो मिडल वाला बर्नर है और साइड वाला थर्ड वाला, वो नया चेंज हुआ है क्योंकि वो थोड़ा ख़राब हो चुका था। तो यहाँ पे पानी गर्म हो जाएगा तो पानी लेकर मैं अपने एक रूम के बेड के पास चली जाऊंगी, क्योंकि वहाँ पर जो विंडो है वहाँ पे बहुत अच्छी धूप आती है और धूप का मज़ा लेते लेते हम लोग पानी पीते हैं और दो से तीन मिनट तक वहाँ बैठते हैं पानी पीते हुए, और उसके बाद फ्रेश होकर चाय वगैरह पीकर हम लोग अपने काम पे लग जाते हैं। तो अभी बजे हैं सुबह के सात और मैं नाश्ते में बनाने वाली हूँ उत्तपम। इसके लिए मैंने रात में ही सूजी को थोड़े से पानी में भिगो के रख लिया था और यहाँ अभी काट लिया है प्याज, एक बड़ा प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता, दही है यहाँ पे, और ये चटनी की तैयारी मैंने कर ली है।
और यहाँ पे सबसे पहले सूजी को मैंने लिया। सूजी को जैसा कि मैंने कहा कि मैंने रात में पानी में थोड़ा भिगो के रख लिया है। अगर आप सुबह में आपको टाइम मिल जाता है तो आप सुबह में ही पानी में इसे डालें और लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ दें, लेकिन सुबह में टाइम ज़्यादा नहीं मिल पाता, तो इसलिए मैं रात में ही इसे भिगो के रख दी हूँ। और रात में भिगोने की वजह से यह होता है कि आप इसमें अगर सोडा सुबह के टाइम में ना भी डालें तो आपका उत्तपम बहुत अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया दही, उसके बाद नमक और यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा प्याज और बिल्कुल थोड़ा सा टमाटर मैं डाल रही हूँ, क्योंकि उत्तपम के तो ऊपर में ही अच्छे से टमाटर और प्याज जो भी सब्जियाँ पड़ती हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा चाहती हूँ कि जो मैं इस पेस्ट को बना रही हूँ इसमें भी थोड़ा प्याज और टमाटर का फ्लेवर आ जाए, तो जो हमारा उत्तपम है बहुत अच्छा बनेगा। तो इसमें मैं थोड़ा सा मिक्स कर ले रही हूँ। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि एक तरफ गैस पे टमाटर पक रहा है और धनिया पत्ता और पुदीना भी मैंने वॉश करके रख लिया है। और यहाँ पे दही के डालने के बाद आप अच्छे से मिक्स कर लें और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छा सा जिस तरह से पुआ का जो batter होता है उस तरह से बना लें। और यहाँ पे मैं इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लूँगी, क्योंकि जब रात में आप भिगोएंगे सूजी को थोड़ा मिक्स करने में प्रॉब्लम आता है, तो अगर आप चम्मच से ना कर पाएँ तो इस तरह से हाथ से मिक्स कर लें, क्योंकि थोड़ा सा लसलसा टाइप का सूजी हो जाता है रात में जब उसे भिगो के रखते हैं तब। तो मैं इसे अच्छे से हाथ से मिक्स कर ले रही हूँ। और लेकिन जो रात में भिगोते हैं उसका जो उत्तपम है बहुत अच्छा बनता है, बहुत सॉफ्ट बनता है और इसमें सोडा मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और यहाँ पे मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया गैस पे, आप इसे चाहें तो तवा पे भी बना सकते हैं। और यहाँ पे जो टमाटर का बीज का जो रस वाला हिस्सा होता है उसे मैंने निकाल दिया था, तो ये टमाटर किसी और सब्जी में यूज़ आ जाएगा। और आप चाहें तो उसमें रसीला हिस्सा भी डाल सकते हैं, उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आता टेस्ट में, लेकिन मैंने उसका जो मोटा हिस्सा होता है वो यूज़ किया है इसमें। और यहाँ पे पैन को गर्म होने देंगे अच्छे से। और एक तरफ गैस में मैंने चाय चढ़ा दिया है, क्योंकि उत्तपम के साथ चाय भी अच्छा लगता है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप पेस्ट कैसा है जो उत्तपम का है, तो इस तरह से ही चाहिए। और यहाँ पे पैन में थोड़ा तेल लगा लेना है, थोड़ा-थोड़ा करके। और नॉन स्टिक पैन तो ये अब रहा नहीं, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल छूट चुका है इसका लेयर। तो इसे नॉन स्टिक बनाने के लिए इसे तेज़ गर्म करना पड़ता है और फिर वो नॉन स्टिक की तरह काम करता है। तो मेरे पास यही अभी पैन है तो मैं इसे ही यूज़ कर रही हूँ। तो आप इसे इग्नोर कीजिएगा कि इसका जो लेयर है वो ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने batter को रख दिया है, आप जिस साइज़ का उत्तपम बनाना चाहें वो बनाएं। और ऊपर से ये टॉपिंग लगा दें टमाटर की, प्याज की और धनिया पत्ता की। आप चाहें तो इसमें गाजर घिसा हुआ ये खीरा भी डाल सकते हैं, अपने पसंद का टॉपिंग इसमें आप कर सकते हैं उत्तपम में।
अब टॉपिंग को डालने के बाद करची से अच्छे से टॉपिंग को दबा देना है और उत्तपम में सेट कर देना है और उसके बाद एक चम्मच तेल फिर से ऊपर के हिस्से में डाल देना है। और हाँ, एक चुटकी नमक भी जो ये जो सब्जियाँ पड़ी हैं ऊपर से टमाटर प्याज उस पर छिड़क देना है ताकि सब्जियों में भी नमक का टेस्ट आ जाए। और इस तरह से आप इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक पकाएं। आप चाहें तो इसे दो से तीन मिनट तक ढक के भी पका सकते हैं फर्स्ट टाइम। और उसके बाद जब पलटने के बाद इसे फिर से दो मिनट तक ढक के पकाएं। तो यहाँ पे ये नीचे का हिस्सा देख सकते हैं बिल्कुल ब्राउन हो चुका है और अब ऊपर के हिस्से को पकने देना है सब्जियों के साथ। और अब मैं इसे दो से तीन मिनट तक ढक दूंगी ताकि जो भी प्याज टमाटर है अच्छे से पक जाए। और इस तरह से उत्तपम को बनाएं। ये उत्तपम बहुत ही टेस्टी लगता है और सुबह का जो ये नाश्ता है बहुत ही अच्छा लगता है, आप ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पे मैंने हस्बैंड के लिए उत्तपम बना लिया है और उन्हें उनके नाश्ते की थाली दे रही हूँ। और वो एट थर्टी में ऑफिस निकल गए थे। उनके जाने के बाद मैंने सारी क्लीनिंग के काम किए, घर के काम किए और यहाँ पे सभी कुछ करने के बाद, नहाने के बाद घर का पूजा हो गया है। और अभी बजे हैं टाइम, आप देख सकते हैं, मुझे टाइम बताने की ज़रूरत नहीं है, आप टाइम देख सकते हैं टेन बज के टेन मिनट हो गया है। और इसके बाद मैं अब करूँगी अपने नाश्ते का काम। मेरा बेटा ने नाश्ता कर लिया है और मेरा बेटा उत्तपम नहीं खाया था, उसे मैंने पूड़ी और आलू का जो भुंजिया होता है वो बना के दिया क्योंकि उसे वही पसंद है, उसका फेवरेट है। तो यहाँ पे मैंने अपने लिए उत्तपम नहीं बनाया था क्योंकि उत्तपम जो है वो गर्म ही अच्छा लगता है, तो मैंने batter छोड़ दिया था। और यहाँ पे मैं छोटे वाले जो करेले हैं वो निकाल के रखी हूँ क्योंकि ये जो करेला भरवा है वो लंच में मैं बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैं अपने लिए उत्तपम बना ले रही हूँ और मैंने अपने लिए यहाँ पे उत्तपम के लिए जो टॉपिंग होता है वो कर लिया है। और यहाँ पे उत्तपम जब तक सिक रहा है तो मैं देख के आती हूँ कि आयुष क्या कर रहा है और आप लोगों को भी दिखाती हूँ कि आयुष क्या कर रहा है। तो अभी टेन फोर्टी से उसका क्लास होने वाला है, तो वो अपने क्लास के लिए सारी तैयारियाँ करके रखता है। जो भी तीन सब्जेक्ट होने वाला है उसके बुक्स, कॉपी, पेन वगैरह सब वो अरेंज करके रखता है। तो अभी उसका टेन फोर्टी से क्लास है इलेवन ट्वेंटी तक, और तीन क्लास होते होते उसका बीच में दस मिनट का ब्रेक मिलता है और वन ट्वेंटी तक लास्ट क्लास होता है। तो बीच में बस टेन मिनट जब होता है तो मैं कभी फ़ोन ले लेती हूँ और उसी फ़ोन से मैं वीडियो बनाती हूँ। तो बीच में मुझे फ़ोन बहुत ज़्यादा नहीं मिलता है, तो मैं बीच बीच में उससे जब ब्रेक होता है तो मैं फ़ोन लेकर शूट कर लेती हूँ।
और यहाँ जब तक मेरा उत्तपम बन रहा है, तीन उत्तपम बनेगा जितना batter बचा हुआ है, तब तक मैं यहाँ पे एक तरफ करेला बॉयल होने के लिए रख दे रही हूँ, क्योंकि भरवा करेले बनाने हैं। और आलू इधर छील रही हूँ क्योंकि आलू का भी कुछ सब्जी बनाना है। और इधर मसाले के लिए मैंने लहसुन सरसों वगैरह रख लिए हैं करेला भरवा के लिए। और यहाँ पे मेरा उत्तपम बन के रेडी है और करीब अभी टेन थर्टी हो गया है और मैं नाश्ता कर रही हूँ। आज नाश्ता में काफ़ी लेट हो गया है, तो करीब दस बजे तक मैं नाश्ता कर लेने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि नाश्ता टाइम पे कर लेना चाहिए, जिससे दिन भर का जो डाइजेशन होता है वो अच्छा बना रहता है खाने के बाद। और यहाँ पे सच में ये जो उत्तपम है बहुत ही अच्छा बना था और ये उत्तपम बहुत अच्छा होता है सुबह के नाश्ते के लिए। हफ्ते में एक दिन ये उत्तपम ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और अभी आप टाइम देख सकते हैं, अभी टाइम हुआ है इलेवन फोर्टी और आयुष का जो एक क्लास ख़त्म हो गया है, जो टेन फोर्टी से था वो इलेवन थर्टी तक चला है और अब नेक्स्ट क्लास है इलेवन फिफ्टी में। तो मुझे टेन मिनट्स का टाइम मिल गया है और मैंने उससे फ़ोन फिर से ले लिया है वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि बीच बीच में मैं जैसे बताई हूँ कि फ़ोन ले लेती हूँ तो उससे वो डिस्टर्ब नहीं होता है, क्योंकि फ़ोन तो बस क्लास के लिए ही चाहिए। तो यहाँ पे मैंने करेले भरवे का कुछ तैयारी करके रख लिया है और यहाँ पे सैलड को भी जो छीलना का काम होता है वो कर लिया है। यहाँ पे आलू का भुंजिया बना लिया है और यहाँ पे आयुष पढ़ रहा है। अभी नेक्स्ट क्लास पाँच मिनट में स्टार्ट होने वाला है, तो मैं उसे अब फ़ोन दे दूँगी, वो नेक्स्ट क्लास ज्वाइन करेगा। और अभी हुआ है शाम का सेवन थर्टी और जो मैंने सुबह उत्तपम बनाया था उसमें से थोड़ा batter बच गया था, जितना हमें उत्तपम बनाना था उतना बना लिया था। तो जो उत्तपम का जो batter बच गया है तो उसमें मैं जो शाम के समय के लिए थोड़ा अप्पे बना ले रही हूँ, उसमें मैंने और एक्स्ट्रा प्याज और टमाटर धनिया पत्ता थोड़ा बारीक काट के डाल दिया है। और साथ ही साथ मैंने उसमें सरसों के तेल में थोड़ा सा जो सरसों होता है उसे अच्छे से गर्म करके अच्छे से भुन के उसमें तड़का लगा दिया है। आप चाहें तो उसमें कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, मेरे पास अभी कड़ी पत्ता नहीं है तो मैंने नहीं डाला है। तो उसे मिक्स करने के बाद थोड़ा नमक भी डाल देंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ अप्पे जो का बर्तन है इसमें अच्छे से तेल लगाकर और अच्छे से batter को डाल देना है और जिस तरह से अप्पे पकाते हैं तो उस तरह से अप्पे पका लेंगे। और यहाँ पे मैं सारे अप्पे का जो ये batter है उसमें डाल दे रही हूँ और इस तरह से मैं अप्पे को पका लूँगी। तो इस तरह से उत्तपम के ही batter से अप्पे भी बन गया और उत्तपम भी बन गया। और हाँ, इसमें आप चाहें तो सोडा डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ सोडा यूज़ नहीं किया है। जैसे कि मैंने बताया, मैंने उत्तपम में भी सोडा का यूज़ नहीं किया था और अप्पे में भी सोडा का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि ये रात भर अच्छे से भीगा था और अच्छे से जो होता है फूल गया था, तो इसमें सोडा की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ी है। और तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल ऊपर से भी मैं डाल दूँगी। तो इस तरह से जो अप्पे होते हैं बहुत क्रिस्पी क्रंची होते हैं और अच्छे से पक जाते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे अप्पे बना लिए और ये हो गया हमारा शाम का नाश्ता। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।